हेलो फ्रेंड्स इस करीमर शर्मा फ्राम अर्यन पॉब्लिकेशन फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम लोग डिसकस करेंगे उत्कर प्रदेश राज्य विदृत उत्पादन निगम लिमिटेड द्वारा निकाली गई 353 भर्तियों के बारे में तो यह जो वेकेंसी थी यह पहले निकाली गई थी इनका जो नोटिफिकेशन रिलीज हुआ था वह हुआ था 5 मार्च 2020 को और जो इनकी एप्लिकेशन देट थी वो थी 7 मार्च 2020 से 6 अप्राइल 2020 की तक की लेकिन COVID-19 के चलते हुए यह जो डेटा यह कर दी गई है इसे कर दिया गया है 29 जुलाय 2020 तक तो जो भी कंडिट्स उस समय इप्लाइ नहीं कर पाई थे किसी भी कारण वर्स आज कर सकते हैं 29 जुलाय तक का टाइम है आपके पास जो भी इंप्रस्टेट कंडिट्स है और जो इलेजिबल है जिस भी पोस्ट के लिए व तो प्रेंट से स्टार्ट करते हैं देखे जो ये विकेंसी निकाली है उत्तर प्रदेश राजय विदुद उत्पादम निगम ने अलग अलग पदों के लिए निकाली है तो कौन-कौन से पदों के लिए ये विकेंसी है ये देख लेते हैं एक बार जो पदों के लिए निकल और computer science के लिए है तो सबसे पहले यांत्रिकी की अगर हम बात करें mechanical की तो इसमें जो total पदों की संख्या है total number of post जो है जितने पदों के लिए vacancy है number of seat है यहाँ पर 11, unreserved के लिए 4 seat है OBC के लिए NCL के लिए 3 है SC के लिए 3 है ST के लिए कोई seat नहीं है और economically weaker section के लिए एक seat है अगर बात करें electrical की जद्धती तो उसमें जो total number of seats है वो 8 है जिसमें से unreserved के लिए 4 है OBC के लिए 3 है SC के लिए 1 है इसके अलावा जो next पद है next विधा है वो है electronics and instrumentation जिसमें से total number of vacancies जो है वो है 6 जिसमें से unreserved के लिए 2 है OBC के लिए 1 है और SC के लिए 2 vacancy है और EWS के लिए economically weaker section के लिए भी एक vacancy है इसमें अब बात करते हैं computer science trade की तो computer science में जो total पदों की संख्या है वो 3 है जिसमें से unreserved अनारक्षित वर्ग के लिए 2 है अन्य पिछड़े वर्ग के लिए एक है और बाकी किसी वर्ग के लिए कोई vacancy नहीं है तो यह तो बाती सायक अभिहंता प्रिसिक्षू E&M की अब हम बात करते हैं सायक अभिहंता प्रिसिक्षू जानपती तो इसमें जो total number of vacancies है यह है 13 जिसमें से 8 vacancy अनारक्षित के लिए है और एक अन्य पिछड़े वर्ग के लिए और 3 हमारी schedule cost यानि की अनुसूचित जाती के लिए है और जो आर्थिक रूप से कमजोर category है economically weaker section है उसके लिए एक vacancy है इसके लावा जो दूसरी post है इसमें दूसरे पत के लिए जिसके लिए vacancy है वह है लेख अदिकारी प्रिसिक्षू के लिए जिसमें कुल पदों की जो संख्या है वह 4 है और यह चारों ही अनारक्षित वर्ग के लिए है अब बात करते हैं गय समूंकी यह तो अब तक जो हमने vacancy देखी यह थै समूंकी थी अब हम बात करेंगे गय स प्रिस्पार के लिए जो सबसे पहला पद है वह सहायक समिक्षा अधिकारी का जिसमें कुल पदों की संख्या है वह 10 है जिसमें सिफ 5 जो है वह अने पिछड़े वर्ग के लिए और जो 2 है वह अनुसूचित जाती याने की शेडुल कास्ट के लिए है और एक जो सीट है व इसमें से unreserved के लिए 10 है, OBC के लिए 2 है, अनुसुचित जाती SC के लिए 5 है और economically weaker section के लिए 1 है और भूत पूर्व सैडिक यानिय की ex-serviceman के लिए भी एक post seat दी गई है अब बात करते हैं फार्मसिस्ट की, तो जो फार्मसिस्ट की post है टोटल जो number of vacancies है वो है 17 जिसमें से 9 आपकी undeserved के लिए है, 5 OBC, NCL के लिए है, 2 Sheddle Cast के लिए, SC के लिए है, 1 economically weaker section के लिए और 1 ESM के लिए दी गई है अब बात करते हैं technician grade दित्टे की, तो जो technician grade है इसमें भी अलग-अलग विधाए है तीन विधाओं के लिए इसमें vacancies निकली हुई है, पहली है fitter, दूसरी है electrician और तीसरी है instrument तो जो fitter के लिए total number of vacancies है, पुल पदों की जो संखिया दी गई है, वो है 78 जिसमें से 33 हैं undeserved के लिए, 21 है, other backward classes के लिए, और 16 है, अनुसूचित जाती हैने की schedule cast के लिए जो ST है, अनुसूचित जाती है, उनके लिए भी एक है यहाँ पे, और economically weaker section के लिए 7 seats हैं, और ESM के लिए 3 seats हैं, और इसे के साथ DFF, याने की जो सुतंतरता संग्राम सिनाने की आश्रित हैं, उनके लिए भी exit दी गई है, अब जो second trade है, इसका दूसरी जो विधा है, वो है leftrition, इसमें जो total number of vacancies हैं, वो है 139, जिसमें से 58 याने की 58 है undeserved के लिए, 37 है अन्य पिछड़े वर्क के लिए, OBC के लिए, 29 है अनुसूचित जाती, schedule cast के लिए, 2 seat दी गई है, यहाँ पे अनुसूचित जन जाती के लिए, याने की ST के लिए, और 13 seat दी गई है, यहाँ पे economically weaker section, याने की आर्थिक रूप से कमजोर वर्क के लिए, ESM के लिए भी हाँ पे 6 seat है, और DFF के लिए 2 seats रखे गई हैं, अब जो सबसे last पद ब के लिए 9 है, अनुसूचित जन जाती के लिए, कोई भी पद नहीं रखा गया है, इसमें economically weaker section के लिए भी 4 है, और ESM के लिए 2 पद दिये गए है, तो देखिए जो पदों की संख्या है, यह उत्तर प्रदेश राजय विदुत निगम अपने आवशक का अनुसार घताया पद कोड दिये गए है, एक दो, तीन, चार, चारू के लिए जो पे मैट्रिक्स लिवल होगा, वो होगा लिवल 10, जो प्रारंबिक वेतन होगा, वो 56,100 से 1,87,500 तक होगा, चीक है, और जो भत्ते हैं इनके, वो expenses जो है, वो होंगे उत्तर प्रदेश राजय विदुत उत् में लागो नियमनस्वार ही रखे जाएंगे, अब जो दूसरी पोस्ट है, वो है सहाय कभी हनता प्रिसिक्षु जानपत की, तो इसका जो पद कोड है 5, 5 पद कोड की जितनी भी वेकेंसी है, उनका जो पे स्केल होगा, वो लिवल 10 का होगा, और जो प्रारंबिक वेतन होगा, वो 56,100 से 1,77,500 रुपे तक होगा, अब आप करते हैं सहायक समिक्षा अधिकारी की, तो इतका पद कोड साथ है, और जो इनका पे स्केल का लिवल होगा, वो होगा 6, और जो प्रारंबिक वेतन होगा, 36,800 से 1,16,500 तक होगा, स्टाफ नर्स के अगर हम बात करें, पद कोड जो है, फार्मिस्ट का वो 9 है, और जो लिवल होगा, पे लिवल हो 5 है, और जो प्रारंबिक वेतन होगा, वो 29,800 से 9,043, 84,300 रुपे होगा, अब बात रहते हैं, टेक्नीशन ग्रेट की, जिनका पद कोड होगा, वो है 10, 11, 12, और जो पे लिवल होगा, इनका लि लागू होंगे, तो ये बात होई, पेस्केल की, वेकनवान की, आगे बढ़ते हैं, आप देखते हैं, क्या क्या qualification required है, कौन-कौन सी essential qualification है, जिनका आपके पास होना जरूरी है, तभी आप क्या कर पाएंगे, इस post के लिए apply कर पाएंगे, तो बात करते हैं, देखें, सबसे पहले assistant engineer training E&M की post code, जो है, एक, दो, तीन, चार, तो इसमें आपके हो हिंदी की, देव नागरी लिपी की, क्या knowledge होना जरूरी है, अगर आपका high school और उसके कोई equivalent exam हिंदी में पास नहीं है, तो आपको एक registered department examination government board, UP के द्वारा एक exam clear करना होगा हिंदी भाशा में, चीक हैं, अब इसके बाद इसके जो eligibility criteria है, वो देख लेते हैं, देखिए, अगर आप mechanical के लिए, mechanical trade के लिए apply कर रहे हैं, तो आपके पास mechanical engineering होना जरूरी है, mechanical production industrial engineering, production and industrial engineering, या फिर thermal, या फिर mechanical and automation, या फिर power engineering, तो ये degree होना आपके पास जरूरी है, तभी आप eligible है, apply कर सकते हैं, अगर आप electrical के लिए apply कर रहे ह हैं, तो इसमें भी electrical engineering होना, जिसमें की, जो आपके engineering में हो सकती है, वो किसके spread में हो सकती है, electrical, electrical and electronics, या फिर electrical, instrumentation and control, या फिर power system and high voltage, power electronics और power engineering, अब बात क्रते हैं, mechanics and instrumentation की, तो instrumentation engineering और electronics engineering की, अलग-अलग होना जरूरी है, instrumentation engineering की आगर हम पहले बात करें तो Instrumentation या Electronics से या फिर Instrumentation या फिर Instrumentation and Control से अगर Electronics Engineering की बात करें तो उसके रहında Electronics या Electronics and Telecommunication या फिर Electronics and Power या फिर Power Electronics और Electronics and Communication या फिर Electrical and Electronics इन में से किसी भी प्रेड में अगर आपकी डिग्री है तो आप क्या कर सकते हैं, अप्लाइ कर सकते हैं, जो लास्ट ट्रेड है वो है computer science, तो computer science and information technology जो ब्रांच है इसकी उसके अंतरकत आपके पास कौन से डिग्री होना ज़रूरी है, computer science and engineering या फिर information technology की, तो ये तो बात हुई, assistant engineer training की, इसी के साथ जो degree है वो आपकी full time regular bachelor degree होनी चाहिए, engineering या technology की और इसी के साथ आपके जो marks होने चाहिए, वो 65% marks की हाँ पर requirement है, 65% marks होने चाहिए, तीन साल का, आपके जो तीन साल के degree होगी, 4 साल की या 3 साल की, तो उसका on an average, तो आगे बढ़ते हैं इसी के साथ, जो next post है, वो है assistant engineer training की, civil की post code है 5, तो इसमें जो आपके पास requirement है, eligible जो आपकी branch है, वो है civil engineering, तो आपके पास degree किस चीज की होने चाहिए, civil या construction की, इसमें भी आपको कम से कम आपका जो total, आपकी degree है, उसके जो चारो साल है, उनका जो average है, वो 65% marks होना जरूरी है, और full time होना भी जरूरी है, full time regular degree होने चाहिए, बैचलर आपके पास, तब भी आप क्या कर पा चाहते हैं इस post के लिए, तो आपको हिंदी के knowledge होना जरूरी है, अगर आपके पास 10th में Hindi as a subject नहीं था, तो आपको हिंदी के लिए एक exam clear करना होगा, जो कि आपके joining के 3 साल के अंदर-अंदर होगा, departmental examination government of UP के द्वारा conduct किया जाएगा, इसके अलावा, आपके पास post graduation degree, ज इसमें कम से कम आपके first class से pass होना जरूरी है, यानि कि 60% marks होना जरूरी है, और ये उस university से होना चाहिए, जो या तो UP में established हो, या फिर UP government के थूरू recognized हो, या फिर किसी state या central legislature के थूरू approved हो, या फिर UGC या फिर AICTE के थूरू approved हो, इसके साथ ही आपके पास post accountant और chartered accountant के qualification य जरूरी है, अगर आपके पास इन में से कोई qualification नहीं है, तो आपके पास अगर master's है, business administration में master degree है, या फिर इसी के equivalent कोई और degree है, finance या accounts में, किसी भी recognized university से, जो कि युत्तर प्रदेश government के द्वारा approved हो, या फिर All India Council for Technical Education के द्वारा approved हो, या government of India के द्वारा approved हो, या फिर UGC औ आपको किसका working का कहा, finance या accounts audit branch में, private public किसी भी sector का, तो वो आप candidates, वो candidates क्या कर सकते है, apply कर सकते है, अब इसी के साथ बात करते हैं, next post की, तो देखे friends, जो next post दी गई है, वो है assistant review officer की, इसके लिए आपको हिंदी की knowledge होना, हिंदी भाषा की, दिवनागरी लिपे की knowledge होना जर established की गई हो, और इसी के equivalent को other qualification भी, जो किसी state government से recognized university हो, उसके through, अगर आपने किया है, तो भी आप क्या कर सकते है, apply कर सकते है, इसी के साथ typing speed, आपकी 22-25 words per minute होना जरूरी है, हिंदी और English, दोनों में, इसी के साथ computer knowledge होना भी जरूरी है, कि आपको अच्छा experience होना चाहिए, क computer working का, और इसी के साथ, अगर किसी candidate को HR का, किसी भी government institution का experience है as an HR, तो उसे यहाँ पे preference अलग से दिया जाएगा, और देखे, distance learning education को यहाँ कोई भी value नहीं दी गई है, तो अगर किसी candidate ने distance learning के तुरू कोई भी degree ली है, तो वो यहाँ पे क्या है, eligible नहीं है, अब बात करते है next post की, तो next post है हमारी staff nurse की, जिसका post code है 8, तो उत्तरप्रदेश nursing council द्वारा मानने था प्राप nursing एवं midwifery में diploma होना जरूरी है, अगर आप इस post के लिए apply करना चाहते हैं, अगर आपका diploma distance learning से है, तो उसे हाँ approval नहीं दिया जाएगा, तो आप eligible नहीं होंगे, और जो आपक diploma है, या फिर जो भी provisional diploma है, वो आपका जिस time आप submission कर रहे हैं अपना application के उस time तक वो complete हो चुका होना जरूरी है, तभी आप eligible है, तभी आप apply कर सकते हैं, अब जो next post है, वो है pharmacist की, तो pharmacist की तो देखिए, जो post है, post code है 9, इसमें भी pharmacist का diploma उत्रप्रदेश शास्टन मानिता प्राप संस्थान से होना जरूरी है, या फिर जहां से भी आप कर रहे हैं, वो उत्तरप्रदेश फार्मेसी काउंसिल से पंजिकरत होना, यानि रजिस्टर होना जरूरी है, और distance learning की यहापे eligibility नहीं है, अगर आपने distance learning से किया है, तो आप eligible नहीं है, और साथ ही technician grade 2 की technician शेणी दित्य इलक्रीशन पद के लिए आपको क्या होना जरूरी है, माधमे सिक्षा परिशत उत्रप्रदेश की high school विज्ञान एवं गडित विशे के साथ ही, या उसके समकक्ष कोई परिक्षा आपने उत्रेन की हो, तथा इलक्रीशन ट्रेड में आखिल भारतिय राज्ये वेवसाइक प्रमाणपत्र, डुएक वरत्मान में, NIELIT के द्वारा, असी घंटों की course on computer concept होना जरूरी है, तो भी आप क्या कर सकते हैं, अब हम बात करते हैं, फिटरपद के लिए, तो देखिए, फिटरपद के लिए क्या करना है, आपको माधमे सिक्षा प्रमाणपत्र होना जरूरी है, अगर हम बात करें इंस्टुमेंट की, टेकनीशन शेणी के दित्यपत्र की इंस्टुमेंट में, तो उसके लिए भी आपके पास माधमिक, शिक्षा परिशद, उत्रपरदेश, द्वारा, हाई स्कूल, विज्ञान एवम, गणित विशे के साथ या इसके समकष कोई भी परिक्षा अक्त्रीन होना जरूरी है, और इसे के साथ इंस्टुमेंट या इलेक्ट्रानिक स्ट्रेड में, अखिल भारतिय राज् जैसे कि मैं अभी इससे पिछली पोस्ट में भी मैंने बताया था कि जिस टाइम आप अप्लाइ कर रहे हैं, फॉर्म फिल कर रहे हैं उस टाइम आपके जो भी डिग्री हाँ पर रिक्वाइड है, जो भी सर्ट्विकेट चाहिए वो आपका कंप्लीट होना जरूरी है, तो इसके लिए आपको न्यूनतम आईउ 21 वर्ष और अधिक्तम 40 वर्ष होना जरूरी है, अगर आप लेख अधिकारी प्रिसिक्षू जिसका पद कोड है 6 उसके लिए अप्लाइ कर रहे हैं, तो न्यूनतम आईउ 21 वर्ष अधिक्तम 40 वर्ष होना जरूरी है, अगर आप सहाय वो न्यूंतम 18 और अधिक्तम 40 वर्ष होनी जरूरी है अगर आप फार्मसिस्ट के लिए अप्लाय कर रहे हैं तो पद कोड 9 है और इसकी भी न्यूंतम आयू जो है ठारवर्ष और अधिक्तम 40 वर्ष होना तरह है इसके बाद अगर आप टेक्निशन ग्रेट दित्ते के लिए जिनके पद कोड है 10, 11, 12 उसके लिए अप्लाय करते हैं तो जो न्यूंतम आयू दी गई है वो 18 वर्ष है और जो अधिक्तम है वो 40 वर्ष है अब इसी के साथ हम बात करते हैं कि आविदन शुल्क क्या है किस पोस्ट के लिए किस पद के लिए क्या आविदन शुल्क दिया मतापत की लेख अधिकारी प्रिसिक्षू की और सहीख समिक्षान अधिकारी की तो अनुसुचित जाती वह नुसुचित जन चाती शुडश्र ॡरी जो फीस है उततर परदेश के जो मूण निवासी है उनके लिए जो फीस दी गई है 700 रूप։य दी गई है और अगर हम ब बात करते हैं आविधन शुलक आप किस तरीके से पेमेंट कर सकते हैं तो देखिए जो पेमेंट होगा इसका वह आप बैंकिंग, डैबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से SBI collect के थुरू कर सकते हैं जो form submission है वो 24 गंटे के बाद payment gateway activate होगा विधुत उत्पादन निगम की official website www.uprvun.org उस पे available है वहां से आप steps follow करते जाएंगे तो उसके थुरू आप क्या कर सकते हैं अपने शुलक का भुगतान कर सकते हैं तो यह तो बात है payment mode की कि किस तरीके से आप payment कर सकते हैं अब हम बात करते हैं selection process की तो देखिए जो selection process है तीन घंटे की होगी computer based test जो होगा उसमें अनुसुची जाती और अनुसुची जन जाती के शेडियों को नियुनतम 28 प्रतीशत और अन्य सभी शेडियों को नियुनतम 33 प्रतीशत अंक प्रात करना क्या होगा अनिवार्य होगा तो friends यह तो बात हुई एक basic selection process की अब यह दे पोर तो इसमें क्या है अगर आप इसके लिए apply कर रहे हैं तो आपके जो exam होगा वो दो पार्ट में होगा पहला पार्ट जो होगा 150 objective type question होगे जो कि आपके degree जो आपके relevant branch है चाहें फिर वो electrical है mechanical है electronics and instrumentation और computer science है उससे related होगे और जो इसका part B होगा उसमें 50 objective type questions होगे जो कहा से होंगे general Hindi, general knowledge और reasoning से हर सही उत्तर के लिए आपको एक number मिलेगा और negative marking है यहाँ पे अगर आप गलत answer करते हैं तो 1 by 4 marks की यानि की 0.25 marks की negative marking है अब second जो post है उसकी अगर हम बात करें तो उसकी assistant engineering trainee civil post code 5 है तो इसके भी जो दो paper होगे part 1 होगा आपका 150 questions जो होगे वो engineering degree यानि और reasoning का होगा इसमें भी हर सही answer के लिए आपको 1 marks मिलेगा और गलत के लिए 1 by 4 की negative marking है अब बात करें account officer की तो देखिए account officer trainee की जो post code है वो है 6 इसके लिए भी अगर आप direct जो direct आपका selection होगा recruitment जो होगा वो objective type exam पे based होगा और interview होगा दो marks का कुछ दो तरीके का कुछ दो part मे divide होगा आपका question paper 150 जो पहला paper होगा part 1 जो होगा आपका जिसमें 150 objective type questions आएंगे वो आपके account subject के MBA finance, cost account, chartered account पे based होगे और जो part 2 होगा वो general होगा सभी के लिए general हिंदी, general knowledge और reasoning पे based होगा marking का criteria सेम रहेगा बात करते हैं next post की assistant review officer post code है 7 इसमें भी जो exam वो exam और interview based होगा आपका objective और subjective देखें इस post के लिए जो exam होगा आपका वो objective और subjective दोनों तरीके का होगा तो अगर हम बात करें 3 parts में होगा paper, part 1 जो होगा इसमें 100 objective questions होगे, जो कि किस पे based होगे, human resource knowledge पे, जो part 2 होगा उसमें 25 objective questions, general knowledge पे होगे, 25 general English पे होगे और हर correct answer के लिए आपको 2 marks मिलेंगे और negative marking है 0.50 marks की, बिल्कुल आधा number कटेगा, आप 1 by 4 की negative marking है 2 number में से, अगर आपको 2 number मिलते हैं एक correct answer के लिए, तो ये गलत answer के लिए आपको 0.50 marks कटेंगे, part 3 की अगर हम बात करें, तो 3 topic essay के लिए आपको दिये चाहेंगे, हिंदी औ English, दोनों language में जो कम से कम 250 words का होना जरूरी है, इसके जो maximum marks है, 50 number है हिंदी के लिए और 50 number है English के लिए, यानि के 100 marks का ये paper होगा, तो ये तो बातती है assistant review officer की, देखिए और यहाँ पे interview का नहीं है, selection जो है, वो सिफ written exam के base पे है, अब बात करते हैं staff nurse की, तो देखें staff nurse का ज exam के base पे होगा, जो की 2 part में होगा, part 1, 150 questions होगे, जो 150 questions होगे आपके, ये syllabus से होगे, आपका जो diploma होगा, nursing का, midwifery का, जो की UP nursing council के दोरा approved होगा, उस पे based होगा, और जो part 2 होगा, वो आपका general knowledge and reasoning, इस पे based होगा, हर correct answer के लिए 1 mark है, और negative marking होगी 1 by 4 की, यानि के गलत answer के लि pharmacist का भी जो selection process है, objective type competitive exam पे based होगा, दो part में है ये exam भी, पहला जो 150 marks का exam होगा, वो आपके, जो diploma है, आपका pharmacy का, उसके syllabus पे based होगा, और जो दूसरा 50 marks का, वो general exam होगा, general Hindi, general knowledge, और reasoning पे based, हर correct answer के लिए marking procedure वही same है, एक number मिलेगा, हर correct answer के लिए, अगरत answer पे 0.25 marks का mark, 0.25 marks deduct ह होगे, last post की बात करते है, technician grade 2 की post code है, 10, 11, 12, इसमे जो आपका recruitment होगा, वो भी objective type competitive exam के थुरू होगा, जो कि 2 part में होगा, पहला जो part है, 150 objective type question होगे, जो आपका syllabus होगा, ATI का, उससे, और जो part 2 होगा, 150 objective type question होगे, general Hindi, general knowledge, और reasoning के, correct answer के लिए, एक number मिलेगा, और गलत के लिए 0.25 निमार्क की negative marking होगी, तो ये तो बात है, exam CBT का pattern आपका क्या रहेगा, अब बात करते हैं, आप apply किस तरीके से कर सकते हैं, जो की इस वीडियो का सबसे important topic होता है हमारा, तो देखिए apply करने के लिए, आपके पास एक valid email ID और mobile number का होना, जरूरी है, आपको होँआ पर क्या करना होगा, registration के समय, तो recruitment का जो पूरा process होगा, registration, number, password, ये सभी important communication आपको email ID, mobile number के थूरू आप तक deliver किया जा सके, अब जो इसका apply करने का जो process है, पूरा वो तीन step में complete होगा, पहला step होगा, जिसमें कि आपको क्या करना होगा, registration करना होगा, sign up करके अपने personal details, contact details, login ID, password, ये सब आप यहाँ पर registration करते हुए form में fill करेंगे, जो दूसरा step होगा, वहाँ पर आपको क्या करना होगा, login to complete the personal details, qualification, detail and declaration, login करके, जितनी भी आपकी details हैं, वो सभी आपको क्या करने होगा, वहाँ पर complete करने होगी, और जो third step होगा, the payment of application fee after 24 hours through online mode via debit card, credit card, और internet banking through state bank collect system of state bank of india, यानि कि payment, आपका जो payment का procedure होगा, जब आप application कर देंगे, उसके 24 घंटे के बाल, आप क्या कर सकते हैं, payment कर सकते हैं, online, किसी भी online माद्धी हमसे चाहें, फिर आप debit card से करें, credit card से करें, या फिर internet banking से करें, जो किसके थुरू होगा, state bank collect system, जो कि state bank of india का process है, उसके द्वारा तो अब हम बात करते हैं, step 1 की, तो दीखें, जो step 1 है, सबसे पहले आपको क्या करना होगा, जो भी terms and condition है, उन्हें ok करके, iid पर आप click करेंगे, उसके बाद, आपका form जो है, वो fill करना है, जिसमें आपको अपनी personal details, contact details भरने हैं, ये details भरने के बाद, आपको, आपके registered email id प आपके जो भी बागी details होगी, वो वहाँ आपको fill करने के साथ ही, आपको अपनी photograph की image, signature की image, और self-attested certificate की image होगी, वो upload करने होगी, तो देखें, photograph जो होगा, आपका वो recent passport size colored photograph होगा, ठीक है, और जो size होगा, इसका 20 KB से 50 KB तक JPEG, या फिर JPEG format में होना जरूरी है, जो signature ह आपके white paper पर black ink pen से होने चाहिए, और जो इसका size होगा 10 KB से 20 KB तक होना जरूरी है, JPEG format में, अब जो आपके certificates है, जितने भी आपके essential academic qualification and matriculation certificate होगे, जिनमें आपके date of birth mention हो, और जो other relevant details है, वो mention हो, अगर आप किसी भी category के लिए अलग से apply कर रहे है, reserve kit, reservation के लिए, तो उ इनका size है, ये 20 KB से 1024 KB तक होना चाहिए, जो कि JPG या फिर JPG format में हो, तो ये तो step second था, अब हम बात करते है, step third की, अब step third क्या होगा, आपको दुबारा से 24 hours के बाद, जब आपका activate हो जाएगा, link आपको re-login करना होगा, click करेंगे, आप make online payment पे, जो कि activate कब होगा, 24 घं करने के form submission के application submission के बाद, एक बार जब आपका SB collect of state bank of India का जो portal है, वो खुल जाएगा, तो उसके बाद refresh और back button पे click नहीं करिएगा, क्योंकि फिर वो back होने के बाद, वो दुबारा नहीं work करेगा, तो अब इसके बाद क्या जो भी आपको वहाँ प्रोसेजर शो होगा, उस को जैसे जैसे आप follow करते रहेंगे, आप उसके तुरू क्या कर सकते है, online payment कर सकते हैं, तो friends, यह तो process था, किस तरीके से आप apply कर सकते हैं, तो जो भी candidates apply नहीं कर पाए हैं, उस time पे वो apply कर सकते हैं, आज के लिए friends बस यहीं तक था, next video में फिर मिलूंगे आपके साथ, एक विकिंसी के साथ, तब तक के लिए thank you, goodbye